2020 में कोरोना की वजह से पूरे देश में हाहाकार मच गया था। लॉकडाउन जैसे चीज़ों से हम गुजरे और ये कहा जा रहा था कि चीन ने ही कोरोना फैलाया। चीन के वुहान के लैब से ही कोरोना फैला। अब एक बार फिर से चीन में एक रहस्यमय बीमारी फैल रही है, जिसका ज़िक्र हमने किया। फेफड़ों में सूजन, सांस लेने में परेशानी, खांसी और तेज बुखार। चीन के उत्तर पूर्वी इलाके में स्थित लियाओनिंग प्रांत के बच्चों में एक रहस्यमय बीमारी के लक्षण तेज़ी के साथ फैल रहे हैं और ये लगातार बढ़ते जा रहे हैं। आलम तो ये हो गया है कि अस्पतालों में बेड मिलना बहुत मुश्किल है। इसके साथ ही नौबत यहाँ तक आ गई है कि अगर स्कूल में किसी बच्चे में लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो स्कूलों को बंद किया जा रहा है। बात करें लियाओनिंग की, जहाँ सबसे ज्यादा हालत खराब है, वो राजधानी बीजिंग से ज्यादा दूर नहीं है। हम अपने इससे पहले वाली वीडियो में इस महामारी का जिक्र कर चुके हैं और बता चुके हैं कि इसके लक्षण क्या है और किस तरह की ये रहस्यमय बीमारी है। लेकिन चीन अपनी हरकतों से शायद बाज नहीं आ रहा है। इस बार फिर से चीन की रहस्यमय बीमारी का असर दिखाई दे रहा है। उत्तराखंड में ये देखने को मिला। दरअसल उत्तराखंड में चीन में फैली बीमारी को लेकर अलर्ट जारी किया गया था। स्वास्थ्य विभाग के द्वारा अलर्ट जारी करने के बाद हर एक चीज पर बारीकी से नजर रखी जा रही थी। उत्तराखंड के बागेश्वर में दो बच्चों में इन्फ्लुएंजा जैसे लक्षण पाए गए हैं। इसको लेकर बच्चों के सैंपल जांच के लिए भेजे गए। चीन में फैली माइक्रोप्लाज्मा निमोनिया और इन्फ्लुएंजा फ्लू को लेकर उत्तराखंड में स्वास्थ्य विभाग ने सतर्कता बरतनी शुरू कर दी है, जिसको लेकर अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। बागेश्वर जिले में दो बच्चों में ये लक्षण पाए गए हैं। इनके सैंपल सुशीला तिवारी अस्पताल भेजे गए हैं। जांच रिपोर्ट आने का इंतजार हो रहा है। दरअसल जिला अस्पताल में दो बच्चों को लाया गया था। बागेश्वर में उन्हें सांस लेने में तकलीफ के साथ इन्फ्लुएंजा जैसे लक्षण की आशंका को देखते हुए डॉक्टर्स ने ये सैंपल्स भेजे। जांच रिपोर्ट चार से पांच दिन में आ जाएगी। जांच रिपोर्ट सामने आने के बाद ही अगर आगे कोई निर्णय लिया जाएगा कि ये वायरस वही है या फिर नहीं। फिलहाल स्वास्थ्य विभाग इसको लेकर पूरी तरह से अलर्ट है। बीमारी के पांचवें स्टेज में ऑक्सीजन की जरूरत होती है। इस बीमारी के बारे में जो मैं आपको बता रही हूँ, इसको लेकर प्रदेश भर के तमाम अस्पतालों को लेकर अलर्ट जारी कर दिया गया है। सभी अस्पतालों में ऑक्सीजन की पूरी मात्रा रखने को कहा गया है। वेंटिलेटर, अन्य सामानों को भी तैयार रखने के आदेश दे दिए गए हैं। अस्पतालों में आइसोलेशन वार्ड भी बनाए गए हैं और उत्तराखंड में सभी जिलाधिकारी, सीएमओ को उत्तराखंड स्वास्थ्य विभाग के द्वारा अलर्ट मोड पर रखा गया है। अब उत्तराखंड में दो मामले निकलकर सामने आए हैं। रिपोर्ट अभी तक सामने नहीं आई है, लेकिन लक्षण बिल्कुल वैसे ही है। तो क्या चीन एक बार फिर से कोई प्रयोग कर रहा है जिसकी वजह से इस तरह की बीमारी एक बार फिर से देखने के लिए मिल रही है? और अगर वाकई ये कोरोना जैसी महामारी है तो बहुत ज़्यादा सचेत होने की ज़रूरत है। डराना हमारा मकसद नहीं है, लेकिन आपको जागरूक करना हमारा मकसद है। हालांकि सरकार पूरी तरह से नज़र रख रही है, लेकिन हमें अपना बचाव खुद भी करना है।